Bihar police में बंपर बहाली, बासठ हजार नए पदों पर भर्ती को हरी झंडी, महिलाओं को 35 प्रतिशत आरक्षण। वर्दी का शौक रखने वाले युवाओं को जल्द सुनहरा अवसर मिलने वाला है। Bihar police में एक दो हजार नहीं, लगभग बासठ हजार पदों पर बहाली होगी। एक से दो माह में इसकी शुरुआत हो जाएगी। फिलहाल सिपाही के करीब 6,500 रिक्त पदों से बहाली की प्रक्रिया शुरू होने जा रही है। वहीं बाकी के पचपन हजार से अधिक पदों पर यह चरणवार की जाएगी। जल्द ही नए पदों के सृजन का प्रस्ताव कैबिनेट में भेजा जाएगा। बता दें कि सिपाही की बहाली की अधियाचना जल्द police मुख्यालय ने पिछले दिनों जिला और इकाइयों से सिपाही के रिक्त पदों की जानकारी मांगी थी। यह आंकड़ा मुख्यालय को प्राप्त हो चुका है। Bihar police में वर्तमान में स्वीकृत सिपाहियों के पद में से करीब 6,500 पद रिक्त हैं। police मुख्यालय रोस्टर क्लियरेंस में जुट गया है। अफसरों के मुताबिक दिसंबर के आखिर या जनवरी में हर हाल में सिपाही के इन पदों पर बहाली की अधियाचना केंद्रीय चयन पर्षद सिपाही भर्ती को भेज दी जाएगी। अभी police के विभिन्न श्रेणी में 1.52 लाख के करीब स्वीकृत बल हैं। जल्द ही नए पदों का सृजन होगा। अधिकारियों के मुताबिक गृह विभाग में दरोगा, एएसआई, हवलदार, सिपाही व चालक सिपाही के करीब चौहत्तर हजार पदों के सृजन की कार्रवाई जारी है। इनमें छप्पन हजार के आसपास ऐसे पद होंगे जिन्हें सीधी नियुक्ति से भरा जाएगा। वहीं दरोगा के सृजित होने वाले आधे पदों के अलावा एएसआई और हवलदार के पद प्रोन्नति वाले पदों में आते हैं। अफसरों के मुताबिक पदों के सृजन का कार्य अंतिम चरण में है। कागजी कार्रवाई के बाद इसे कैबिनेट की मंजूरी को भेजा जाएगा। लेटेस्ट खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई खबर छूट न पाए।